भारत समेत जब दुनिया में किसी क्रिकेटर की बात की जाती है तो मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर का जिक्र जरूर किया जाता है। गॉड ऑफ क्रिकेटर कहे जाने वाले सचिन तेंदुलकर आज अपना इक्यानवां जन्मदिन मना रहे हैं। सचिन को क्रिकेट जगत से संन्यास लिए हुए बेशक एक दशक से ज्यादा हो गया हो, लेकिन कमाई के मामले में सचिन आज भी सुपरहिट है। सचिन हमें टीवी पर या ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर किसी न किसी विज्ञापन में जरूर नजर आते हैं। सचिन ने क्रिकेट जगत में ऐसे रिकॉर्ड बनाकर दिखाए हैं जिसके चलते बड़ी-बड़ी कंपनियां सचिन को ही अपने कंपनी के विज्ञापन में लेना चाहती है। एक रिपोर्ट के मुताबिक सचिन हर महीने चार करोड़ तक की कमाई करते हैं, जबकि उनकी सालाना कमाई पचपन करोड़ रुपए से भी ज्यादा है। महज सोलह साल की उम्र में हाथों में बल्ला पकड़ने और फिर एक के बाद एक बड़े रिकॉर्ड अपने नाम करने वाले सचिन तेंदुलकर अब वे इक्यावन साल के हो गए हैं। सचिन ने क्रिकेट करियर के दौरान जहां एक के बाद एक बड़े-बड़े रिकॉर्ड बनाए, तो वहीं उन्होंने दूसरी ओर जमकर कमाई भी की है। दुनिया के सबसे अमीर क्रिकेटरों में सचिन तेंदुलकर का नाम शुमार है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बीते साल दो हज़ार तेईस तक सचिन तेंदुलकर की कुल नेटवर्थ करीब एक सौ पचहत्तर मिलियन डॉलर यानी कि चौदह सौ छत्तीस करोड़ रुपए थी। खास बात यह है कि भले ही उन्होंने क्रिकेट से संन्यास ले लिया हो, लेकिन इसके बावजूद अब भी वो विज्ञापनों व अन्य जरियों से वह करोड़ों की कमाई कर रहे हैं। सचिन को Apollo Tyres, I T C, Savlon, Jio Cinema, Spinny और एजेड फेडरल लाइफ इंश्योरेंस जैसी कंपनियों के विज्ञापन में टीवी पर उन्हें अक्सर देखा जाता है। इसके बावजूद उनके पास मुंबई, केरल से लेकर लंदन तक उनके पास करोड़ों की संपत्ति भी है, जिसकी कीमत सौ करोड़ रुपए से भी ज्यादा है। क्रिकेट से संन्यास लेने के बाद भी वो विज्ञापन के जरिए ही कमाई करते दिख रहे हैं।